हेलो दोस्तों, तो आज हम समझेंगे कि Hydraulic Brake किस तरह से वर्क करती है। तो बहुत ही खूबसूरत वीडियो मेरे पास, यहाँ पे दिखाएंगे कि बहुत पुरानी वीडियो है और इसको मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये देखिए, हमारे पास जो समझाएगा वो बड़े बेसिक वे से समझाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं कि जो वाटर है, वाटर कि, किस काम, हम देखो कितने काम में लाते हैं। अभी डैम बनाते हैं तो डैम से ऊपर से पानी जब आता है तो यहाँ पे टरबाइन से स्ट्राइक करेगा और ये रोटेट करना शुरू कर देगा। तो ये देखिए कि टरबाइन हम मूव कर सकते हैं, इतनी पावर है पानी में, पानी में इतनी पावर होती है, ठीक है। तो मतलब फ्लूइड जो होते हैं हमारे पास, लिक्विड जो होते हैं, उसको हम यूज कर सकते हैं कहीं ना कहीं। तो हम एक्सपेरिमेंट करते हैं छोटे-छोटे, जिससे हमें पता लग सके कि हम किस तरह से अपने जो हमारे पास पावर है उसका सही यूज किस तरह से कर सकते हैं। तो किस तरह से हम हाइड्रोलिक मशीन्स और hydraulic brakes किस तरह से करते हैं। तो देखिए, तो यहाँ पे ये क्या करता है, यहाँ पे फिल कर लेता है लिक्विड से, लिक्विड इस पाइप में फिल कर लेता है और यहाँ पे एक प्लंजर और एक यहाँ पे प्लंजर लगाता है। अभी ये जो प्लंजर इसने लगा दिया ना यहाँ पे, अभी क्या करेगा, एक तरफ से स्ट्राइक करेगा, किससे, कोई हैमर से, हथौड़े से, ये देखो। तो अभी ये स्ट्राइक करता है तो दूसरी तरफ से ये दूसरा जो है वो निकल जाता है बाहर। तो ये हुआ क्या, ये हमने फोर्स ट्रांसमिट कर दी, यहां से जो फोर्स आई उस, उस मतलब ये चीज देखो, यहां से फोर्स दी, पानी को मिली, पानी ने आगे प्रेशर दे दिया, ठीक है, वो फोर्स आगे ट्रांसमिट कर दी। मतलब हमारे पास इसमें इतनी कैपेसिटी है कि फोर्स ट्रांसमिट कर सकता है, ठीक है, तो आगे दे सकता है। तो अभी इसमें देखो कि जो पानी है तो हमारे पास वो क्या है, इनकम्प्रेसिबल। इनकम्प्रेसिबल, इसको कंप्रेस नहीं, ये नहीं कर सकते ना कि हमारे पास पांच लीटर का पानी पड़ा था, दबा के हम एक लीटर में डाल लिया और ले गए, नहीं हो सकता ना ऐसा। तो वो इनकम्प्रेसिबल है, ठीक है। तो इसको अगर दबाते हैं एक साइड से तो दूसरी साइड अपने आप मूव चलता है, इसी तरह से होता है ना। हाँ, इस तरह से हम फोर्स ट्रांसमिट कर सकते हैं। तो पहले वाले एक्सपेरिमेंट और इससे एक्सपेरिमेंट से यही पता लग जाता है कि हम फोर्स ट्रांसमिट कर सकते हैं और ये हमारे पास लिंक बन गया। इसमें भी हमारे पास यही है, चाहे वो पाइप सीधी थी चाहे इस तरह से टेढ़ी कर दो, पाइप हमने टेढ़ी भी कर दी फिर भी ये देखो फोर्स जो है ट्रांसमिट हो रही है यहां से यहां। अभी देखो फोर्स ट्रांसमिट की, इधर से की तो इधर होगी, ये हम करते हैं, ये ऐसी चीजें हम समझ सकते हैं इससे। तो ये हमारे पास फोर्स ट्रांसमिट कर रहा है। लेकिन हम एक चीज समझने वाली है हमारे पास यहाँ पे कि इसका जितना एरिया है उसका भी उतना ही एरिया है। ये अगर यहां से यहां चार इंच नीचे करते हैं तो चार इंच ये ऊपर से ऊपर हो जाता है, दोनों तरफ है ना, चार इंच ही चलता है, इधर भी चार इंच इधर भी चार इंच। क्यों? क्योंकि दोनों का एरिया सेम है।
दोनों का एरिया सेम है तो हमें टेंशन नहीं है, तो दोनों तरफ चार इंच मूव करते हैं। अगर हम यहां पे, ठीक है, अगर मान लो हम इसको अगर किलोग्राम में बात करें या हम न्यूटन में बात करें, ठीक है, तो हम किलोग्राम में अगर बात करें तो इसका अगर एक आ, मैं किलोग्राम बाहर रख लेता हूं यहां पे, तो अगर यहां से फोर्स ट्रांसमिट होगी तो यहां तक जाएगी, वहां पे भी सेम ही शो करना चाहिए, क्योंकि हमारे पास क्या हो रहा है, हमारे पास ये हो रहा है कि पास्कल लॉ यही कहता है कि अगर कहीं कहीं मेरे पास एक क्लोज कंटेनर है और उसमें एक फोर्स ट्रांसमिट करता हूं तो थ्रू आउट द पाइप हमारे पास सब जगह पे सेम प्रेशर हमें मिलेगा, सेम प्रेशर मिलेगा हमें, intensity of pressure will be same at every point. अगर मैं किसी एक पाइप के अंदर, बंद पाइप के अंदर फोर्स ट्रांसमिट करता हूं तो तो हमारे पास इसमें अगर मैंने ये फोर्स ट्रांसमिट किया, ये देखो यहां पे भी उतना ही वैल्यू आ जाएगा, यहां पे भी उतना ही वैल्यू आ गया जितना यहां से हमने वेट डाला उतना ही आ गया। क्यों? क्योंकि पूरा का पूरा आगे ट्रांसफर कर दिया हमने। तो ये जो फोर्स ट्रांसमिट किया है वो वहां पे शो हो रहा है, लेकिन हमने क्या किया, हमने यहां पे चार पाइप्स लगा दी। चार जब पाइप्स लगा दी तो तब क्या होगा, यहां पे हम वेट रखेंगे और ये आगे जाके ट्रांसमिट होगा, ठीक है। तो यहां जब जब ट्रांसमिट होगा, ये देखो यहां गया, यहां पे भी उतना प्रेशर, यहां पे भी, यहां पे भी, यहां पे भी उतना ही प्रेशर है। प्रेशर सेम रहेगा, प्रेशर सेम रहेगा, जितना यहां से ट्रांसमिट किया वहां पे भी उतना ही होगा, सब पाइप्स में सेम होगा। लेकिन एक चीज चेंज हो जाएगी। एक चीज चेंज क्या हो जाएगी, क्योंकि देखिए कोई भी चीज हमने, जैसे हमने केस में लीवर केस में पढ़ा था ना, क्या पढ़ा था कि अगर मैं फोर्स अपनी कम लगाकर ज्यादा वेट उठाना चाहता हूं तो डिस्टेंस चेंज हो गया था ना, डिस्टेंस चेंज हो गया था। अब इस केस में क्या है कि अगर मैं इसको चार इंच यहां से यहां मूव करता हूं तो ये सिर्फ एक इंच, एक इंच, एक इंच, एक इंच मूव होते हैं, मूव कम होते हैं, ऊपर उठाए कम जाते हैं, लेकिन हमारे पास सेम प्रेशर आगे जा रहा है, ठीक है। तो हमारे पास ये चार पाइप्स का केस ले लिया हमने, तो एक इंच ये जाएगा, एक इंच, एक इंच, लेकिन ये हमारे पास प्रेशर सेम रहेगा। लेकिन अगर अब थोड़ा सा दिमाग लगाएं, थोड़ा सा क्या दिमाग लगाया कि एरिया इसका कम कर दिया और इसका एरिया बड़ा कर दिया, चार गुना कर दिया। चार गुना जब किया तो हमारे पास ये पाइप जो है, मैं यहां पे बनाता हूं, थोड़ा सा आपको समझा दूं, यही सेम केस है, सेम केस है, आप समझाने के लिए यहां पे भी बनाता हूं। तो ये जो पाइप है ये एरिया कम है, ये एरिया कम है और ये एरिया ज्यादा है। तो ये जो एरिया ज्यादा रखा हुआ है यहां पे, वो मान लो चार गुना इससे, ये चार गुना इससे, ठीक है। अभी मेरे पास जो यहाँ पे वेट रखा है देखो, तो यहाँ पे पिस्टन होगा, ये वाला पिस्टन है और यहाँ पे भी पिस्टन है, तो ये जो पिस्टन है इसके ऊपर मैंने वेट रख दिया, तो यहाँ पे भी पिस्टन है, लेकिन एरिया क्या है, चार गुना। अभी एक चीज समझना, उसने क्या कहा है कि pressure will be same, pressure will be same. तो प्रेशर अगर सेम होगा, इसका प्रेशर अगर मैं मान लूं पी, स्मॉल पी मान लूं, और ये मान लूं पी कैपिटल पी, इस तरह से कुछ भी मान सकते हैं, लेकिन वो क्या है, सेम है, P will be equal to P, इस तरह से होगा। अब हमें पता है कि प्रेशर क्या होता है, force per unit area, force per unit area, area कम है इसका, force per unit area, area ये ठीक है, एरिया बड़ा लगा लीजिए, एरिया बड़ा ए लगा दे। अभी मेरे पास देखो फोर्स यहां पे मान लो, यहां पे मैं रखता हूं फोर, ठीक है, फोर न्यूटन में हम मान लेते हैं एक बार फोर न्यूटन मान लेते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे अलग लिया है ये, मैं लेकिन फोर न्यूटन मान लेता हूँ, और इसका एरिया मान लेता हूँ ये पिस्टन, इस पिस्टन का एरिया, एरिया मतलब ऊपर वाला गोल, ये pi by four D square करके, तो ये मैं मान लेता हूँ एक बार एक मीटर स्क्वायर, ऐसे ही कुछ भी मान रहा हूँ, ठीक है, एक मीटर स्क्वायर। अभी मेरे पास ये वाला फोर्स यहाँ पे, यहाँ पे कितना फोर्स हो कि ये देखो प्रेशर कितना बन गया, चार न्यूटन पर मीटर स्क्वायर बन गया, चार न्यूटन पर मीटर स्क्वायर बन गया। अभी यहां पे भी हमें इसी तरह से आना चाहिए। अगर मैं इसका एरिया चार गुना बड़ा कर देता हूं, चार मीटर स्क्वायर कर देता हूं, किसका एरिया, ये वाला एरिया चार मीटर, इससे चार गुना बड़ा, ये चार मीटर स्क्वायर कर देता हूं, तो क्या ऊपर रखूं कि काट के ये, ये कट के वापस से फोर आ जाए, क्या चीज ऊपर रखूं कि मेरे पास फोर आ जाए, ठीक है, समझ रहे हैं। तो आप इस तरह से काटो उस चीज को कि हमारे पास फोर आ जाए, तो इसको सोलह, सोलह न्यूटन रख देते हैं। तो यहां पे जो वेट रखा जाएगा वो सोलह न्यूटन का रखा जाएगा, मतलब चार गुना हैवी चीज आप उठा सकते हो, चार गुना हैवी चीज उठा सकते हो। तो मैं इसको काट देता हूं, तो ये चार, ये देखो कट गया, तो ये भी बन गया ना फोर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, और ये भी क्या था फोर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो ये इसकी बात बराबर होगी कि फोर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर यहां पे भी प्रेशर है और फोर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर यहां पे भी है, फोर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर यहां पे भी प्रेशर है। आप बात समझ गए, लेकिन इसमें थोड़ा, थोड़ा सा चेंज है। चेंज क्या है, अगर ये डिस्टेंस मूव करेगा चार मीटर नीचे जाएगा ना, तो ये सिर्फ एक मीटर ही ऊपर जाएगा, बस ये चेंज है कि हम तो इसको इतना ज्यादा मूव करेंगे आगे तक, इसको मूव करेंगे ज्यादा, लेकिन ये हल्का सा ऊपर उठेगा। अगर मैं इसको चार, जो भी चार फुट चार मीटर जो भी करूंगा, उसका वन फोर्थ ही वो ऊपर निकले, ऊपर जाएगा।
हमें ये चाहिए कि हमने फोर्स ज़्यादा, ज़्यादा ले लिया ना, यहाँ पे वेट ज़्यादा उठा लिया, हमें यही चाहिए होता है। हमें यही चाहिए होता है कि हम ज़्यादा वहाँ पे फोर्स ट्रांसमिट कर दें, ज़्यादा हम हैवी चीज़ उठा सकें। अब मेरे पास इससे क्या होगा, ये देखो, ये अगर यहाँ पे देखो फोर तक जाएगा नीचे, लेकिन वो कितना जाएगा, वो सिर्फ एक ही जाएगा, और उसका जो वैल्यू आएगी वो सिक्सटीन आएगी। यहाँ पे चार है तो यहाँ सिक्सटीन आ जाएगी। तो आप हैवी वेट उठा रहे हो वहां पे, ठीक है। इसी को ना मूवमेंट को दोबारा देखो एक बार, मैं उसी वीडियो पे दोबारा जाता हूँ, उसी सीन पे दोबारा चलते हैं। तो यहाँ पे देखो ये जा रहा है, तो इसकी मोशन देखो, इसका मोशन कितना जा रहा है, कितना, वो थोड़ा सा जाता है, वो थोड़ा सा ऊपर जाएगा। हम, हमारा डिस्टेंस कम हुआ मूव, लेकिन हमारे पास क्या फायदा हो गया कि हम हैवी वेट उठा सकते हैं। हैवी वेट उठा सकते हैं, वो हमें फायदा देगा, क्योंकि हम फोर्स कम लगाएं, आगे फोर्स ज्यादा उठाई जाए, और क्या चाहिए। इसीलिए हम क्या कर देते हैं, हम hydraulic jack, हम Hydraulic Brake, हम हाइड्रोलिक स्टीयरिंग, सब कुछ इसी के बेस पे बनाते हैं। पास्कल लॉ के बेस पे ही बनता है सब कुछ, ठीक है। जितने भी तरह की मशीन्स हैं, तो ये दिखाएंगे कि कितनी तरह की मशीन्स हैं हमारे पास जो हाइड्रोलिक पे काम कर रही है। ये देखो हमारे पास ये कॉटन को प्रेस कर रहा है, ये यहाँ पे। अब इसका एरिया देखो कितना बड़ा है, कितना बड़ा है, लेकिन जो पीछे से फोर्स दे रहा है उसका एरिया बहुत कम होगा। सिलेंडर यहाँ पे बड़ा होगा, हमेशा ही बड़ा होगा, ठीक है, जहां जिसने आगे फोर्स लेना। तो इस केस में देखो हमारे पास बड़े-बड़े जो तोप होती हैं, तो उनको हिलाने के लिए भी हाइड्रोलिक, ठीक है, हाइड्रोलिक्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका मोशन जो इस आसान तो है नहीं, हम तो कर नहीं सकेंगे, तो वो सारा काम कौन कर रहे हैं, हाइड्रोलिक्स से कर रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी हाइड्रोलिक्स, ये हमारे पास मान लो कि स्टेज है, उसको उठाना है, तो ये उठाना है तो हमारे पास नीचे जो सिलेंडर है वो बड़े हैवी, वो बड़े हैवी रखेंगे ये वाले, और आगे जो होगा सिलेंडर वो छोटा होगा, ठीक है, इस तरह से होगा ये वाला। और इस केस में हमारे पास देखो, इस केस में हमने क्या दिखा रखा है, नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास, ये देखो हमने क्या किया हुआ है, यहाँ पे छोटे सिलेंडर लगा दिए, ये अलग, ठीक है, छोटा केस दिखाया हुआ है हमने इसको समझाने के लिए कि वही वाला केस जो मैंने बताया था ना स्टार्टिंग में कि चार हमारे पास क्या थे, चार हमारे पास छोटे-छोटे सिलेंडर थे और यहाँ पे एक छोटा सिलेंडर था। हमने जितनी फोर्स यहाँ से ट्रांसमिट की सब चारों को उतनी मिल गई थी। तो वही सेम केस इसमें करता है कि यहाँ पे लगाता है, और ये देखो इसको हम कहेंगे मास्टर सिलेंडर। ये है मास्टर सिलेंडर जो क्या है, फोर्स को ट्रांसमिट करेगा। इस पे हम फोर्स लगाएंगे और पिस्टन को मूव कराएंगे, हाइड्रोलिक जो है आगे जाएगा ऑयल, और सबको दबा के ये देखो इसको तोड़ देगा।
तो हम अपने हाथ से तो तोड़ नहीं सकते थे उस पत्थर को, लेकिन इसी, उसी हाथ के फोर्स को इस्तेमाल कर लिया इसको तोड़ने के लिए। कितनी अच्छी चीज़ है, इस चीज़ को समझ लो। अब स्टेज है, स्टेज को ये छोटा मॉडल बना के दिखाते हैं कि किस तरह से वही हमने जो सिलेंडर है यहाँ पे यूज़ कर लिए और उसी मास्टर सिलेंडर का यूज़ कर लिया, उसी मास्टर सिलेंडर का यूज़ कर लिया। अभी आप सोचेंगे Hydraulic Brake तो आई नहीं अभी तक, <laughs> अभी आ जाएगी, एक मिनट में आपका आ जाएगा Hydraulic Brake का। ये मास्टर सिलेंडर है, हाथ से दबाया और ये देखो इस तरह से मोशन किया और मोशन करने से ये क्या होगा कि यहाँ से पिस्टन मूव होगा, उससे पिस्टन से ये देखो आगे वो वाला यही केस जो हमने पहले देखा ना कि तो उसमें भी ये आ गया, ये देखो। तो इतना मतलब कर सकते हो, लेकिन देखो चाहे चीज छोटी बना लो चाहे बड़ी बना लो, आपके पास लॉ वही रहेगा, पास्कल लॉ ही रहेगा। इसी, इसी लॉ के बेस पे आप जितना मर्जी बड़ा कर लो, जो मर्जी बना लो, आप वो कर सकते हो। किसके बेस पे आप कर सकते हो, सारा का सारा पास्कल लॉ। इसी को निकालो, कहता है अब आ गया, ठीक है, आपके वेट कर रहे हो जिसके लिए वो आ गया। अभी ये क्या करेंगे कि यहाँ पे मास्टर सिलेंडर लगाते हैं, कहाँ पे, कार में। अभी कार में जो मास्टर सिलेंडर लगाया है इसको बंद कर दिया, और यहाँ पे देखो, यहाँ पे छोटे सिलेंडर जो चार लगाए थे ना, वो चार सिलेंडर चारों ब्रेक्स पे लगा दिए। चार व्हील है हमारे कार में, तो चारों के बीच में लगा दिया। तो यहाँ पे देखो इसकी अरेंजमेंट देखना, इसको हम कहते हैं ब्रेक शूज, इसको ब्रेक शूज, और ये सिलेंडर, और यहाँ पे स्प्रिंग है जो क्या है इसको इधर रखता है, ब्रेक्स को खुलने नहीं देता, क्योंकि ब्रेक्स ड्रम के साथ लग जाएंगे तो ब्रेक लग जाएगा। अभी हम मास्टर सिलेंडर को पुश करते हैं, जो हमने काम करना, मास्टर सिलेंडर को पुश किया। अब ये जो चारों के चार हैं हमारे पास सिलेंडर, वो एक साथ एक ही, अ, सेम डिस्टेंस तक मूव करेंगे। देखो किस तरह से, देखो ये इस तरह से मूव करेंगे अपने आप, ये देखो इस तरह से मूव करेंगे, और ये यहाँ पे ब्रेक्स लग रही है यहाँ, ये देखो, और ये हिंज पॉइंट होता है जिसके अराउंड ये मूव करता है, ठीक है, सिंपल है, इसके अराउंड ये मूव करेगा। अब ये चार जितने हैं हमारे साथ, चार है ना, चारों सिलेंडर एक साथ मूव करते हैं। हम एक बार दबाएंगे चारों सिलेंडर को पावर मिलेगी, और उसके कारण हम करते हैं, ठीक है। और ये दिखाएंगे कि इसकी वियर एंड टेयर कितनी होती है, किस तरह से होती है, ठीक है। तो हमारे पास इस तरह से वर्क करता है, ठीक है। इस चीज को आप जरूर देखो। ये हमारे पास क्या आ गया, ये देखो बाहर वाला, ठीक है, यहाँ पे ड्रम आता है, यहाँ पे ड्रम जो ब्रेक ड्रम होता है, ये ब्रेक शूज हैं जो क्या है वियर एंड टीयर हो जाता है इनका, और यहाँ पे स्प्रिंग है जो इनको इधर रखता है। जब हम ब्रेक दबाएंगे तो ये मूव करके इसको दबा देंगे, इसको दबा देंगे, तो वही काम हम कर रहे हैं। तो ये आपने समझना है इस चीज़ में, इस चीज़ में आपने ये समझना है। तो ये जो hydraulic brakes हैं ये इस तरह से काम करती हैं। आपके पास मास्टर सिलेंडर सेंटर में और चार सिलेंडर जो है वो हर जगह पे लगे हुए हैं, लेकिन उसका जो फंक्शन है, जो काम है, वो पहले हमने समझ लिया, पास्कल लॉ में समझ लिया, ठीक है। बहुत ही अच्छे तरीके से उन्होंने समझाया, बेसिक से समझाते हैं। I hope कि ये चीज़ आपको समझ आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। Thank you, thank you so much.